Hello everybody, welcome back to my YouTube channel. My name is Vatika Singh और आज के इस वीडियो में हम यह जानेंगे कि सर्दी जुकाम जैसी कई समस्याओं से राहत पाने के लिए हरे प्याज हमारे स्वास्थ्य के लिए कैसे फ़ायदेमंद होते हैं। But before starting this video we would like to say something to you. Please like and share this video and subscribe my channel Vatika Singh and don't forget to put on the notification bell so that you don't miss the upcoming video. तो चलिए फ्रेंड्स, हम इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सर्दी जुकाम जैसी कई समस्याओं से राहत पाने के लिए खाएं हरे प्याज। पहले नंबर पे हरा प्याज खाने के कई फ़ायदे हैं। यह कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम बन बनाए रखता है। इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं। एंटीबैक्टीरियल गुण के कारण ही इसे खाने से पाचन क्रिया में सुधार होता है। हरे प्याज में क्रोमियम होता है। दूसरे नंबर पे हरा प्याज खाने से इम्यूनिटी पावर बढ़ता है। हरा प्याज चेहरे की झुर्रियों को दूर करता है। इसे खाने से आंखों की रोशनी बढ़ती है। हरा प्याज माइक्रोन्यूट्रिशन को बनाए रखता है। तीसरे नंबर पे बाल गिरने की समस्या से निजात पाने के लिए प्याज बहुत ही असरकारी है। बालों पर प्याज के रस की मालिश करने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं। इसके अलावा प्याज का लेप लगाने पर कम उम्र से सफ़ेद हुए बाल फिर से काले होने लगते हैं। चौथे नंबर पे हिस्ट्री हिस्टीरिया का रोगी अगर बेहोश हो जाए तो उसे प्याज कूटकर सुंघाएं, इससे रोगी तुरंत होश में आ जाता है। हरे प्याज में एंटी इन्फ इन्फ इन्फ्लामेटरी और एंटी हिस्टामाइन गुण भी होते हैं, इसीलिए यह गठिया और अस्थमा के रोगियों के लिए लाभदायक रहता है। पाँचवें नंबर पे पेशाब होना बंद हो जाए तो दो चम्मच प्याज का रस और गेहूं का आटा लेकर हलवा बना लें। हलवा गरम करके पेट पर लेप लगाने से पेशाब आना शुरू हो जाता है। प्याज पानी में उबाल कर वह पानी पीने से भी पेशाब संबंधी समस्याएं समाप्त हो जाती हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो स्वास्थ्य के प्रति।
लाभदायक लगा हो, हेल्पफुल लगा हो स्वास्थ्य के प्रति, तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक करिए। और आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और ज़्यादा से ज़्यादा आप हमारे इस वीडियो को शेयर करिए ताकि यह हमारा वीडियो उन लोगों तक पहुंच पाए जिन लोगों को ऐसी समस्याएं हैं, वो हमारे इस वीडियो की हेल्प से अपनी समस्याओं को अपनी समस्याओं को अपनी समस्याओं से निजात पा सकें। तो हम आपसे फिर से मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you so much for watching and subscribe my channel.